रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 जून मंगलवार के Daily Rashifal के बारे में कि यह दिन आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, किन चीज़ों से आपको बचना है, किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की जानकारी आपको देंगे। तो आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में जय हनुमान, जय श्री राम अवश्य लिख दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें मेष राशि वालों की, तो आपको बता दें कि मेष राशि वाले लोगों के लिए आज का दिन लाभदायक सिद्ध होगा। जी हाँ, आपके द्वारा किए गए प्रयासों का उचित परिणाम आपको हासिल होगा। घरेलू खर्चों में आपकी कमी आएगी। कोई पुराना वाद विवाद भी आपका दूर हो सकता है। धार्मिक कामों में आपका अधिक मन लगेगा। मानसिक तनाव भी आपका दूर होगा। घर के बड़े बुजुर्गों की सेहत में इस दौरान सुधार आने की संभावना है, जिससे आपकी चिंता भी दूर होगी। दोस्तों, इस दौरान आप अपने सपनों को साकार करने की हर संभव कोशिश करेंगे। आपकी लव लाइफ भी अच्छी रहेगी। आपकी जीवन साथी आपकी भावनाओं को इस दौरान समझेगा। दोस्तों, अगर हम बात करें वृषभ राशि वालों की, तो बताना चाहेंगे कि वृषभ राशि वाले लोगों के मन में आज तरह-तरह के विचार उत्पन्न हो सकते हैं। अचानक धन प्राप्ति के योग नज़र आ रहे हैं। आपके द्वारा किए गए प्रयास सफल रहेंगे। संतान पक्ष से चिंता भी आपकी दूर होगी। शाम को आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, जिससे घर परिवार का माहौल खुशहाल बनेगा। आप अपने आत्मविश्वास को मजबूत रखिए। आप अपनी सकारात्मक सोच से आज लगातार सफलता को हासिल करेंगे। दोस्तों, अगर हम बात करें मिथुन राशि की, तो बताना चाहेंगे कि मिथुन राशि वाले लोगों को अपनी कीमती चीज़ों को आज संभाल कर रखना होगा। किसी पुरानी बीमारी को लेकर आप काफ़ी चिंतित रहने वाले हैं। घरेलू ज़रूरतों के पीछे अधिक धन आपका खर्च हो सकता है। वाहन प्रयोग में सावधानी आप बरतें। प्रॉपर्टी के काम आपके आज पूरे हो सकती हैं। माता-पिता का आशीर्वाद भी आपको आज मिलेगा। सामाजिक दायरा भी आपका बढ़ेगा। नए-नए व्यक्तियों से संपर्क आपके बन सकती हैं, जिसका भविष्य में फ़ायदा आपको मिलेगा। व्यापार से जुड़े हुए जातकों को अच्छा मुनाफा मिलने के योग हैं।
दोस्तों, अगर हम बात करें कर्क राशि की तो बता दें कि कर्क राशि वाले लोगों के द्वारा की गई मेहनत आज रंग लाएगी। आपका नज़रिया सकारात्मक रहेगा। रिश्तेदारों से आपको खुशखबरी मिल सकती है। पारिवारिक ज़रूरतों की पूर्ति होगी। ऑफिस का माहौल आपके पक्ष में आज रहने वाला है। बड़े अधिकारियों की कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी। अगर आप साझेदारी में कोई व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो यह समय शुभ नज़र आ रहा है। कोई जोखिम लेने का साहस आप कर पाएंगे। पुराना वाद विवाद भी आपका ख़त्म हो सकता है। दोस्तों, अगर हम यहाँ पर बात करें सिंह राशि वालों की तो बताना चाहेंगे कि सिंह राशि वाले लोगों का आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। जी हाँ, आप अपनी बुद्धिमानी से अपने सभी कार्य पूरे कर सकते हैं। सामाजिक क्षेत्र में आप अपनी अलग पहचान बनाने में सफल रहेंगे। दोस्तों और परिवार से आपको सहयोग मिलेगा। कोई अच्छी खबर सुनने को भी आपको मिल सकती है। अचानक बड़ी मात्रा में धन लाभ आपको हो सकता है। आप अनजान व्यक्तियों के ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा मत कीजिए। वाहन सुख की आपको आज प्राप्ति भी हो सकती है। दोस्तों, अगर हम बात करें कन्या राशि वालों की तो आपको हम बताना चाहेंगे कि कन्या राशि वाले लोगों का आज का दिन बेहतरीन साबित होगा। पुराने किसी निवेश का अच्छा फ़ायदा आपको मिल सकता है। पुरानी टेंशन भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। कामकाज पर पूरा ध्यान आपका रहेगा। समाज और परिवार दोनों क्षेत्रों के कामकाज आपके पूरे हो सकते हैं। व्यापार के सिलसिले में आप किसी लाभदायक यात्रा पर जा सकती हैं। अनुभवी व्यक्तियों से आपकी बातचीत होगी। आप अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को बखूबी तरीके से पूरा करेंगे। करियर के क्षेत्र में आपको उन्नति मिलने के योग हैं। बात करें अगर हम राशि तुला की तो आपको हम बताना चाहेंगे कि तुला राशि वाले लोगों का जीवन साथी से इस दौरान किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है। आपको अपने गुस्से और वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। खान पान में सुधार करने की आपको ज़रूरत है, अन्यथा पेट से जुड़ी हुई परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। घर के बड़ों का आशीर्वाद आपको इस दौरान प्राप्त होगा। कारोबार में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। आप जल्दबाजी में कोई भी कदम ना उठाएं, अन्यथा नुकसानदेह ये साबित हो सकता है। पैसों का उधार लेन देन करने से भी आपको इस दौरान बचना होगा।
दोस्तों, अगर हम बात करें वृश्चिक राशि वालों की, तो आपको हम बता दें कि वृश्चिक राशि वाले लोगों के जीवन की कई परेशानियां अब ख़त्म होंगी। जी हाँ, कामकाज में आपके सुधार आएगा। नौकरी के क्षेत्र में पदोन्नति मिलने की संभावना बन रही है। आपका इस दौरान बिजनेस अच्छा चलेगा। भागीदारों की मदद से आपका मुनाफा बढ़ सकता है। आपके मन की शांति इस दौरान बनी रहेगी। विवाह योग्य जातकों को विवाह का उत्तम रिश्ता मिलेगा। तरक्की के मार्ग आपके प्रशस्त होंगे। बात करें अगर हम राशि धनु की, तो आपको हम बताना चाहेंगे कि धनु राशि वाले लोगों को इस दौरान कामकाज के प्रति धैर्य बनाए रखना होगा। आपकी कोई महत्वपूर्ण योजना विलंब हो सकती है, जिसको लेकर आप काफ़ी चिंतित रहेंगे। बच्चों की नकारात्मक गतिविधियों पर आप इस दौरान नज़र रखें। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान आपका बढ़ेगा। गुप्त शत्रु आपको इस दौरान हानि पहुंचाने की कोशिश भी कर सकती है, इसीलिए आप संभल कर रहें। अगर आप किसी यात्रा पर जा रही हैं तो सड़क पर का बेकाबू गाड़ी न चलाएं, अन्यथा खतरा हो सकता है। दोस्तों, अगर हम बात करें मकर राशि वालों की, तो आपको बता दें कि मकर राशि वाले लोगों की किस्मत मेहरबान रहेगी। मेहनत का पूरा पूरा फल आपको हासिल होगा। मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा। शत्रु आपके निर्बल रहेंगे। पारिवारिक सुख समृद्धि आपकी बढ़ेगी। व्यापार में आपको लाभ मिल सकता है। पत्नी से पूर्ण सहयोग और सहयोग आपको मिलेगा, जिससे आपका मनोबल मजबूत बनेगा। आप चुनौतीपूर्ण स्थितियों पर काबू पाने में सक्षम रहेंगे। सामाजिक क्षेत्र में अलग पहचान बनाने में आप सफल हो सकते हैं। बच्चों की तरफ से आपको इस दौरान खुशखबरी मिलेगी। बात करें अगर हम कुंभ राशि वालों की, तो आपको बताना चाहेंगे कि कुंभ राशि वाले लोगों का आज का दिन मध्यम फलदायी रहने वाला है। जी हाँ, आप पैसों का उधार लेन देन करते समय सावधानी बरतें। अगर कोई पुराना वाद विवाद चल रहा है तो उससे छुटकारा मिल आप, आपको मिल सकता है। ईश्वर की भक्ति में आपका अधिक मन लगेगा। घर में धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। आमदनी के स्रोत भी आपके बढ़ेंगे। दोपहर को कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है, जिससे घर परिवार का माहौल और अधिक खुशहाल बनेगा। पुराने दोस्तों से संबंध आपके मजबूत हो सकती हैं। आप किसी मनोरंजक यात्रा पर भी जा सकती हैं। बात।
करें अगर हम मीन राशि की, तो मीन राशि वाले लोगों का आज का दिन शुभ रहेगा। जी हाँ, बेरोजगार व्यक्तियों को मनचाहा काम मिलने के संकेत नज़र आ रही हैं। आप अपनी कीमती चीज़ों को संभाल कर रखें। वाहन सुख भी आपको आज मिल सकता है। रिश्तेदारों से चल रहा मनमुटाव खत्म होगा। मौसम परिवर्तन होने की वजह से स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है, इसीलिए स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही आप मत कीजिए। अचानक बड़ी मात्रा में धन आपके आज हाथ लग सकता है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय हनुमान, जय श्री राम अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।